Dear students, इस मॉड्यूल में हम Phylum Apicomplexa के बारे में डिस्कस करेंगे। इसके मेंबर्स जो हैं नॉर्मली उनके अंदर क्या-क्या करेक्टरिस्टिक्स हो सकती हैं। एपिकल कॉम्प्लेक्स मौजूद है जिसके थ्रू ये होस्ट के अंदर, होस्ट की बॉडी के अंदर पेनिट्रेट करेंगे। सिंगल टाइप ऑफ न्यूक्लियस है, कोई सिलिया या फ्लेजेला इसके अंदर मौजूद नहीं है, एक्सेप्ट कुछ रिप्रोडक्टिव स्टेजेस के अंदर हम सिलिया या फ्लेजेला को देख सकते हैं। लाइफ साइकिल के अंदर एसेक्सुअल, शिजोगोनी, स्पोरोगोनी और सेक्सुअल हेट्रोगैमी जो है दे कैन बी प्रेजेंट, और ये दोनों सेक्सुअल एसेक्सुअल फेजेस अल्टरनेट करेंगी। क्लास स्पोरोजोआ। स्पोरोजोआ के अंदर एपिकॉम्प्लेक्सा ज़्यादातर जो है मेंबर्स को हम कहेंगे स्पोरोजोया। इस क्लास का नेम स्पोरोजोआ क्यों है? क्योंकि इसके अंदर रेजिस्टेंट स्पोर्स या ओओसाइट्स मौजूद होंगे और वो रेजिस्टेंट स्पोर्स या ओओसाइट्स जो हैं they are normally formed following the sexual reproduction. कुछ इसके मेंबर्स में आते हैं प्लाज्मोडियम, कॉक्सीडियन, और ये दोनों जो हैं ये वर्टिब्रेट्स के अंदर including human beings and other animals different diseases को कॉज करेंगे। अब इनका लाइफ साइकिल जो है वो क्वाइट जो है ऑब्वियस है, उसके लिए इनको रिक्वायर्ड होगा होस्ट, और इनका शिजियोजिनी मल्टीपल फिशन है एसेक्सुअल स्टेज की होस्ट सेल्स में, और उसके अंदर जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के नतीजे में इंडिविजुअल्स बनेंगे उनको हम कहेंगे मीरोजोइट्स। इसमें आप देखें गैमीट्स, गैमीट्स से जाइगोट बना, जाइगोट से स्पोरोगोनी हुई, स्पोरोगोनी से बनी स्पोरोजोइट्स, स्पोरोजोइट्स से मीरोगोनी का प्रोसेस हुआ और बने मीरोजोइट्स, मीरोजोइट्स से फिर गैमीटोगोनी होगी, गैमीट्स बनेंगे। अब this is our typical example of general apicomplexan life cycle and this is repeated in every animal और एवरी स्पीशी ऑफ the Apicomplexa. अभी जो मीरोजोइट्स हैं जो कि पिछली स्लाइड्स में हमने धरा, जब ये डेवलप होंगे तो मीरोजोइट्स जो हैं normally they will leave the body of the host. अब जब ये होस्ट की बॉडी को लीव करने के बाद किसी नेक्स्ट में एंटर होंगे तो वहाँ पर फिर ये इन्फेक्शन कॉज करेंगे, और इनको जो शिजोगोनी या मीरोजोइट्स की जो प्रोडक्शन है उसको हम प्रोसेस को कह देते हैं मीरोगोनी। अब कुछ मीरोजोइट्स जो हैं उनके अंदर गैमेटोगोनी होगी, गैमेटोगोनी से क्या होगा, गैमीट्स बनेंगे, गैमीट्स बनेंगे, मेल फीमेल होगा और उससे प्रोडक्शन होगी, फिर जो स्ट्रक्चर डेवलप करेगा that is called जाइगोट। अब ये सारे बात हम कर रहे हैं कि दीज आर ऑल पैरासाइट्स। अब ये पैरासाइट्स जो है इनको रहने के लिए होस्ट चाहिए, कुछ इंटरमीडिएट होस्ट होंगे, कुछ परमानेंट होस्ट होंगे। अब इसके अंदर, अ, ये जो है माइक्रोगैमेटोसाइट्स, मेगागैमेटोसाइट्स किसी भी स्टेज पे ये होस्ट की बॉडी के अंदर एंटर हो सकते हैं। अब जो माइक्रोगैमेटोसाइट्स हैं इनके अंदर मल्टीपल फिशन होगी और इसमें जो बाइफ्लैजिलेट्स बनेंगे और बाइफ्लैजिलेट्स जो हैं होस्ट सेल्स को फिर इन्फेक्टेड करेंगे। और जो मैक्रोगैमेटोफाइट्स हैं इनके अंदर डेवलपमेंट अब डायरेक्टली होगी और माइक्रोगैमेटोफाइट्स की फिर मेगागैमेटोफाइट्स की फर्टिलाइजेशन होगी। और जो जाइगोट होगा, जाइगोट में अब क्या होगा, मियोसिस होगी और मियोसिस होने के बाद जो सेल्स होंगे वो आहिस्ता आहिस्ता नंबर में माइटोसिस के थ्रू इंक्रीज़ करेंगे। इस प्रोसेस को हम क्या कहेंगे, स्पोरोगोनी। और स्पोरोगोनी के रिजल्ट में रॉड लाइक सेल्स डेवलप होंगे जिनको हम कहेंगे मीरोजॉइड्स। अब स्पोरोजॉइड्स जो हैं ये होस्ट सेल को भी इन्फेक्ट कर सकते हैं, न्यू होस्ट के अंदर भी एंटर हो जाएंगे और वहाँ पर भी जब इनकी बॉडी के अंदर इंजेक्शन होगी वहाँ पे इनका नंबर इंक्रीज़ करेगा, वहाँ पे भी इन्फेक्शन स्टार्ट हो सकता है। इसकी एक्सीलेंट एग्जांपल क्या है, मॉस्किटो। मॉस्किटो जब बाइट करता है तो अपने सलाइवरी ग्लैंड्स के थ्रू स्पोरोजॉइट्स को होस्ट की बॉडी में, चाहे वो ह्यूमन बीइंग है चाहे वो स्पैरो है, उसको ट्रांसफ़र करेगा। और दूसरे जो स्पोरोजॉइट्स है उसमें एक्सीलेंट एग्जांपल है प्लाज्मोडियम की। प्लाज्मोडियम जो है this normally causes a very common disease known as malaria. और मलेरिया जो है it is having a long history. दूसरे मेंबर्स जो हैं वो इसके हैं कॉक्सीडायोसिस। कॉक्सीडायोसिस जो हैं ये पोल्ट्री में, शीप में, गोट में, रैबिट्स में इम्पॉर्टेंट डिजीज़ कॉज करते हैं और उस डिज़ीज़ को हम, उस डिज़ीज़ की वजह से इन एनिमल्स का बिलियंस ऑफ डॉलर्स में लॉस हो जाता है। वो लॉस किस शक्ल में होता है? पोल्ट्री की शक्ल में, मीट की शक्ल में, मिल्क प्रोडक्शन की शक्ल में। ऑब्वियसली जब एक जानदार है उसके ऊपर पैरासाइट ने अटैक किया हुआ है तो उसका लॉस, उसकी, उसकी बॉडी नॉर्मल ही रहेगी, उसकी प्रोडक्शन का लेवल जो है वो इन्फेक्ट, इन्फेक्शन से उसकी बॉडी में मीट, एग या मिल्क प्रोडक्शन का लेवल डिस्टर्ब होगा। इसी से एक और इम्पॉर्टेंट डिजीज़ जिसको हम एड्स कहते हैं, that is also a result of such kind of organisms invading the body.
Another important disease is toxoplasmosis. Toxoplasmosis mammals में, ह्यूमन बींग्स में, बर्ड्स में एक कॉमन डिजीज़ है। इसमें इन्फेक्शन जो है वो उस वक्त होता है जब ऊसाइट्स जो है वो कंटेमिनेटेड फूड के through, either it is half cooked, either it is raw food, meat, उस शक्ल में बॉडी में एंटर हो जाएगा। वहाँ पर जाके फिर इसका साइज़ इंक्रीज़ होना शुरू हो जाता है और women particularly if they are pregnant तो उनका जो न्यू बॉर्न है उसके अंदर भी ये डिज़ीज़ ट्रांसफ़र हो सकती है, क्योंकि इसका इन्फेक्शन जो है this normally transmits to next generation also. फिर है कंजेनिटल टॉक्सोप्लाज्मोसिस। ये स्टिल बर्थ और स्पॉन्टेनियस जो एबॉर्शंस हैं, this can be one of the important reasons. इसमें न्यू बॉर्न्स जो हैं समटाइम्स उनके अंदर मेंटल रिटार्डेशन या एपिलेप्टिक सीजर्स के अटैक्स भी आ सकते हैं। और ये जो कंजेनिटल टॉक्सोप्लाज्मोसिस है, it is having normally no cure. Toxoplasmosis को हम उन एड की जो बॉडी के अंदर डिफरेंट डिजीज़ की अटैक को भी ये नॉर्मली फेवर करता है और उनमें इम्पॉर्टेंट डिजीज़ जो है वो एड्स भी है। अब नॉर्मली टॉक्सोप्लाज्मोसिस के इन्फेक्शन को अवॉइड करने के लिए क्या करना चाहिए? We must keep away and stray from the pets, particularly cat, और इसके चिल्ड्रन को यूजिंग जो उसका कैट है उसके जो फीसिस हैं उसको सैंड बॉक्स से कवर करें। और इसमें नॉर्मली जो पोटेंशियल डेंजर्स हैं raw cooked food, particularly meat, उससे भी अवॉइड करें और जो मीट है उसको अच्छी तरह से कुक करके भी खाना एक इसकी प्रोटेक्शन के लिए इम्पॉर्टेंट रेमेडी।